नमस्कार दोस्तों, हम लोग एक बहुत ही important topic data sufficiency reasoning का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आजकल प्री एग्जाम्स में भी पूछा जाने लगा है। पहले प्री एग्जाम्स में नहीं पूछा जाता था, लेकिन आजकल प्री एग्जाम से 5-5 मार्क्स का पूछा जाने लगा है। तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए आज हम लोग इस टॉपिक को अच्छे से डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। ये टॉपिक आपको सभी बैंक एग्जाम्स के लिए, चाहे वो SBI हो, IBPS हो या और कोई बैंक एग्जाम हो, सभी बैंक एग्जाम्स के प्री और मेंस के अंदर बहुत यूजफुल रहेगा। दोस्तों आप देख रहे हैं bankers point. इस वीडियो में दोस्तों मैं मेनली आपको बता देता हूँ कि क्वेश्चन जो होंगे वो हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे, ठीक है। तो जो भी जिस लैंग्वेज में समझ पाएगा उस लैंग्वेज में समझ लेना, किसी को भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा देखो ये टॉपिक क्या है, थोड़ा ट्रिकी होता है कि इसमें जो बाकी टॉपिक्स है उसको यूज़ में लेके आपको क्वेश्चंस का आंसर देने होते हैं। तो किस टाइप के क्वेश्चन पूछता है सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। बहुत लैंग्वेज के अंदर यहाँ पे क्वेश्चन रहेंगे। दोस्तों देखो इस तरीके से मैं सबसे पहले आपको हिंदी और इंग्लिश में बता देता हूँ कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है और किस तरीके से आप लोगों को आंसर करना होता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जाता है और उस क्वेश्चन के आंसर देने के लिए यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए जाते हैं, जैसे कि ये फर्स्ट सेकंड हो गया। हिंदी में बात करूँ तो ये आपका क्वेश्चन है कि MNOPQR और R में से दूसरा सबसे भारी कौन है, और यहाँ पे ये आपका एक स्टेटमेंट दिया गया है, ये आपका सेकंड दिया गया है। अब इसके आधार पे आपको आंसर देना है कि कौन कौन से इसका आंसर देने के लिए रिक्वायरमेंट है। स्टेटमेंट 1 2 दोनों रिक्वायरमेंट है या कोई एक रिक्वायरमेंट है, इस तरीके से। तो ऑप्शन देखते हैं, जैसे कि पहला ऑप्शन है आइदर इन स्टेटमेंट 1 अलोन और स्टेटमेंट सेकंड अलोन, यानी कि स्टेटमेंट फर्स्ट अकेले से भी आंसर निकल सकता है, स्टेटमेंट सेकंड अकेले से भी आंसर निकल सकता है। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि दोनों ऑप्शन चाहिए हमें आंसर देने के लिए। तीसरा बोल रहा है कि सिर्फ फर्स्ट ही चाहिए, सेकंड की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन दे रहा है कि सेकंड से निकल जाएगा, फर्स्ट से नहीं निकलेगा, ठीक है। और लास्ट ऑप्शन होता है कि दोनों का ही डाटा मिला के क्वेश्चन को आंसर करने के लिए सफिशिएंट नहीं है। तो इस तरीके से ऑप्शन दिए होते हैं। ऑप्शन मैंने बता दिया क्वेश्चन किस तरीके से पूछता है, इसलिए मैंने ये ऑप्शन आप लोगों को बताए हैं। बाकी इसके अंदर ऑप्शन बताने का कोई मतलब नहीं था। मैं आगे जस्ट क्वेश्चन लूँगा और आपको बता दूंगा कि कौन कौन से स्टेटमेंट रिक्वायर्ड होंगे आप लोगों का आंसर करने के लिए। अब देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखो पहले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, 6 मित्रों MNOPQ और R में से दूसरा सबसे भारी कौन है, इसका आंसर देना है आपको। फर्स्ट स्टेटमेंट दिया हुआ है, सेकंड दिया हुआ है। अब आपकी क्वेश्चन को सोल्व करने की अप्रोच क्या होनी चाहिए, ये आपका क्वेश्चन है, इसका आंसर निकालना है आपको। तो सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट फर्स्ट से निकालने की कोशिश करो। निकाल पाते हो तो ठीक है, नहीं निकाल पाते हो तो भी ठीक है। उसके बाद में उसी का आंसर सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट सेकंड से निकालने की कोशिश करो। फर्स्ट का कुछ भी यूज में मत लेना, स्टेटमेंट सेकंड से निकालने की कोशिश करो, ठीक है। अगर इन दोनों से भी नहीं निकलता है तो दोनों को कंबाइंड करके निकालने की कोशिश करो। उससे भी नहीं निकलता है तो फिर अपने ऑप्शन उसी हिसाब से अपन लोग टिक कर देंगे। लेकिन सीक्वेंस ये होता है कि सबसे पहले फर्स्ट वाले से निकालने की कोशिश करो, ठीक है, सिर्फ फर्स्ट वाले से। उसके बाद में सिर्फ सेकंड वाले से निकालने की कोशिश करो और उसके बाद में दोनों को यूज़ करके निकालने की कोशिश करो, ठीक है। ये अपना एक प्रोसेस होता है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या दिया हुआ है। ओ केवल दो मित्रों से भारी है। ओ केवल दो मित्रों से भारी है, इसका मतलब ये हो गया, देखो ओ के यहाँ एक आएगा और यहाँ एक आएगा, दो से भारी हो गया है।
इसका मतलब क्या होता है, ग्रेटर देन का साइन है, इधर आएगा वो बड़ा हो जाएगा, इधर आएगा वो छोटा हो जाएगा। इसका मतलब ओ से भारी, ओ सिर्फ दो मित्रों से भारी है, तो एक कहीं यहाँ पे पोजीशन आ जाएगी, एक की कहीं यहाँ पोजीशन आ जाएगी, ठीक है। अब आ जाओ, पी ओ से भारी है लेकिन एन से हल्का है। अब ओ से जस्ट भारी है नहीं हमें नहीं पता, तो थोड़ा सा नीचे बना लेते हैं इसको। पी ओ से भारी है, ठीक है, लेकिन एन से हल्का है, ये लो एन से हल्का कर दिया इसको, ठीक है। आर सबसे भारी है तो आर सबसे भारी हो गया, तो सबसे भारी हो गया। अब टोटल मिलाए कितने लोग हैं, 3 और 3 6। अब मान लो मैं दोनों को कंबाइंड कर देता हूँ स्टेटमेंट्स को, इस वाले को यहाँ ला के रख देता हूँ, एक यहाँ आ जाएगा दूसरा यहाँ आ जाएगा, तो 6 लोग पूरे हो जाते हैं ना, 1 2 3 4 5 6। इन दोनों की जगह कौन कौन आ सकता है, कौन कौन बच गया, ठीक है, एक तो एम बच गया, ठीक है, एम एन आ गया, ओ पी क्यू बच गया। तो एम और क्यू में से कोई भी एक यहाँ आ जाएगा, कोई भी एक यहाँ आ जाएगा, तो एम स्लैश क्यू मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब आपको क्वेश्चन क्या पूछा है कि सबसे दूसरा सबसे भारी कौन है, तो इसका आंसर तो दे सकते हैं, दूसरा सबसे भारी यहाँ से कौन आ रहा है, एन आ रहा है। तो फर्स्ट से भी आंसर अपना निकल चुका है। अब आ जाओ अपने सेकंड के ऊपर, ठीक है, फर्स्ट वाले से मेरा आंसर निकल चुका है, अब सेकंड से देखते हैं निकलता नहीं निकलता है। एम केवल दो मित्रों से हल्का है, जो एम है ना वो सिर्फ और सिर्फ दो मित्रों से हल्का है, यानी कि ठीक है उसके बाद में सारे के सारे उससे क्या होंगे, भारी हो जाएंगे, ठीक है। तो एम के पहले यहाँ पे एक आ जाएगा, दूसरा यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ एम आ जाएगा, क्योंकि एम से, ठीक है, एम सिर्फ दो मित्रों से हल्का है, तो किस किस से हल्का हो गया, एक इससे हल्का है, एक इससे हल्का है, इसके पीछे कुछ भी नहीं आएगा। आगे जो एन ओ से भारी है लेकिन आर से हल्का है, अलग लिख, एन ओ से भारी है लेकिन आर से क्या है, हल्का है। एन ओ से भारी हो गया और आर से क्या हो गया, हल्का हो गया। पी केवल क्यू से भारी है, इसका मतलब समझना, पी केवल क्यू से भारी है, इसका मतलब क्यू सबसे भारी हो जाएगा, ठीक है। तो पी यहाँ आ जाएगा और क्यू यहाँ आ जाएगा। पी केवल क्यू से भारी है, इसका मतलब ये दोनों कहाँ आएंगे, लास्ट में आएंगे, मैंने सिखाया भी है ग्रेटर देन लेस देन वालों के अंदर। अब देखो टोटल मिला के कितने लोग हैं, 6 लोग हैं, ये दो अलग अलग बातें हैं। टोटल मिला के 6 लोग हैं, 1 2 3 4 5, ठीक है। अब देखो इसमें से जितने पहले आ सकते हैं वहाँ दो तो यहाँ आएंगे, ठीक है, तो आर यहाँ आ जाएगा। देखो इधर लिख के बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, ध्यान से समझना इन चीज़ों को आराम से, ठीक है। तो देखो आर यहाँ आ जाएगा, फिर एन यहाँ आ जाएगा, फिर एम की जगह बच गई, और उसके बाद में जो बचे हुए हैं ओ पी क्यू यहाँ आ जाएंगे। क्वेश्चन ने पूछा है सबसे दूसरा सबसे भारी कौन है, तो दूसरा सबसे भारी यहाँ पे कौन हो जाएगा, एन हो जाएगा। तो सेकंड वाले से भी आंसर निकल गया। तो यहाँ पे कंडीशन बन जाएगी आइदर और वाली। आइदर और का मतलब क्या हो गया कि पहले से भी निकल रहा है दूसरे से भी निकल रहा है, तो अपन ऑप्शन नंबर ए लगाएंगे, या तो केवल कथन फर्स्ट में दिए गए आंकड़े या केवल कथन सेकंड में दिए गए आंकड़े प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त हैं। उसमें जाओ, the data either in statement first alone और in statement second alone are sufficient to answer the question.
यानी कि सिर्फ स्टेटमेंट फर्स्ट और सिर्फ स्टेटमेंट सेकंड से अपन लोग निकाल सकते हैं, आपस में कंबाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं 6 व्यक्ति E F G H I और जे एक वृत्ताकार मेज के इर्द गिर्द केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं, एफ के संदर्भ में जी का स्थान क्या है। तो फर्स्ट वाले से देखो क्या निकालते हैं अपन निष्कर्ष। फर्स्ट वाले में बोला 6 लोग बैठे हैं, तो फर्स्ट वाले के हिसाब से बैठा दो, 1 2 3 और 1 2 3, ठीक है। ई जी के दाईं ओर दूसरे स्थान पर खड़ा है, केंद्र की ओर बैठे हैं तो दाईं एंटी क्लॉकवाइज क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज तो राइट हो जाएगा और आपका क्लॉकवाइज क्या हो जाएगा, लेफ्ट हो जाएगा। ये तो सभी लोगों को पता होगा, मैंने कई बार कई सारी वीडियोस के अंदर बताए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ई जी के दाईं ओर दूसरे स्थान पे, ई जी के दाईं ओर दूसरे स्थान पे, ठीक है। तो जी के दाईं ओर दूसरे स्थान पे ये आ गया ई आपका, समझ गए यहाँ तक। आ जाओ नेक्स्ट, ई और आई के बीच में केवल एक व्यक्ति बैठा है, तो देखो ई और आई के बीच में केवल एक व्यक्ति बैठा है, तो ई के बीच में एक व्यक्ति छोड़ो, ए के छोड़ दिया तो जी की जगह तो नहीं बैठा पाऊंगा, तो किधर जाना पड़ेगा, ई के बाद में एक व्यक्ति यहाँ छोड़ दिया और यहाँ पे मैंने किसको बिठा दिया, आई को बिठा दिया, ठीक है, एकदम सही से बैठ गया। एफ जी का निकटतम पड़ोसी है, एफ है जी का निकटतम पड़ोसी, यानी एफ यहाँ भी आ सकता है, एफ यहाँ भी आ सकता है, बाकी दो पोजीशन भी क्लियर नहीं हुई कुछ भी, ठीक है। तो यहाँ से अपना आंसर नहीं निकल के आया। एफ के संदर्भ में जी का स्थान बताइए, तो एफ और जी के यहाँ पे कुछ निकला ही नहीं है कि एफ इधर आएगा या इधर आएगा, तो कैसे बता दोगे लेफ्ट होगा या राइट होगा, तो यहाँ से अपन लोग नहीं बता पाएंगे। अब आ जाते हैं आपके सेकेंड वाले स्टेटमेंट के अंदर, देख लीजिएगा 1 2 3 1 2 3, बोल रहा है जी और एच के बीच में केवल दो व्यक्ति खड़े हैं, तो जी और एच के बीच में दो व्यक्ति छोड़ दो, देखो इधर से छोड़ोगे तो 1 2 तो भी यहाँ पे आएगा, इधर से छोड़ोगे दो तो भी यहीं आएगा, केस एक ही बनेगा, अलग अलग नहीं बनेंगे। किधर से भी दो बंदे छोड़ दोगे तो एच की पोजीशन सामने ही आ जाएगी, जस्ट अपोजिट, क्योंकि 6 लोग हैं ना यहाँ पे। एच आई और ई दोनों का निकटतम पड़ोसी है, एच आई और ई दोनों का निकटतम पड़ोसी, इसका मतलब आई और ई में से एक यहाँ आ जाएगा, आई और ई में से एक यहाँ आ जाएगा, सही बात है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। एफ आई का निकटतम पड़ोसी नहीं है, ठीक है, तो अब आई ही क्लियर नहीं है तो इसमें कहाँ से आगे बढ़ेंगे, तो दूसरे से भी आंसर नहीं निकल रहा है। अब एक काम करो, ठीक है, पहले वाले में जहाँ तक जो किया था वो कर लिया, उसके बाद में दूसरे वाले का इस्तेमाल करो, ठीक है। दूसरे वाले को छोड़ दिया मैंने, अब पहले दोनों कंबाइंड करके भी देखना है अपने को आंसर निकलेगा नहीं निकलेगा, ठीक है। तो जहाँ तक जो निकला था वो देख लिया हमने। गोला मारने का मतलब है एफ की पोजीशन फिक्स नहीं है। अब देखो ई जी के दाईं और दूसरे स्थान, ये तो हो गया, जी और एच के बीच में केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, जी और एच के बीच में दो व्यक्ति बैठे हो, देखो 1 2 छोड़ दो एच आ जाएगा, इधर से छोड़ दोगे तो भी एच आ जाएगा। एच आई और ई दोनों का निकटतम पड़ोसी है, आई और ई पहले से बैठे हैं तो इन दोनों का निकटतम पड़ोसी है। एफ आई का निकटतम पड़ोसी नहीं है, नहीं है, तो आई के पास में देखो एफ नहीं बैठेगा तो यहाँ क्रॉस लगा दो, तो एफ कहाँ बैठ जाएगा, यहाँ बैठ जाएगा। तो एफ की फिक्स पोजीशन तो ये हो गई, ठीक है, इधर वाली, क्योंकि आई के पास तो वो बैठ नहीं सकता। तो एक बंदा बच गया, कौन बच गया यहाँ पे, उसको यहाँ पे बिठा दीजिएगा आप लोग। जे बच गया तो इसको यहाँ पे बिठा दिया मैंने, तो एग्जैक्ट सबकी पोजीशन आ गई। इसका मतलब आपको जी और एफ के संदर्भ में इसका स्थान भी पता चल जाएगा, तो पूरा स्टेटमेंट पता चल गया। यानी कि आपको फर्स्ट प्लस सेकंड दोनों के इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है। इसका मतलब कौन सा वाला ऑप्शन आप लोग सही करोगे, कथन फर्स्ट और कथन सेकंड दोनों मिलकर प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। इंग्लिश वालों के लिए बोलूँगा, the data in both statement first and second together are necessary to answer the question. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा आपका बी, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया अपना दूसरा क्वेश्चन। अब तीसरे क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं। वही ग्रेटर देन लेस देन वाला ही तीसरा वाला क्वेश्चन है, इसके अंदर कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ इसके अंदर, पी क्यू से लंबा है, टी सबसे लंबा नहीं है, ठीक है। इंग्लिश में बोलते हैं P is taller than Q, ठीक है, तो पी क्यू से टॉलर है, T is not the tallest, ठीक है, तो टी टॉलेस्ट नहीं है, सबसे बड़ा नहीं है टी, ठीक है। R is taller than P, R बड़ा है पी से, ठीक है। S is not tallest, S भी क्या नहीं है, टॉलेस्ट नहीं है। अलग अलग के अंदर तो कुछ पता नहीं चला, पांच व्यक्तियों में से सबसे लंबा कौन है, कैसे पता चल जाएगा कौन सबसे लंबा है, ठीक है। तो दोनों को कंबाइंड कर लो, दोनों को कंबाइंड करने से क्या होगा, देखो P से बड़ा R हो जाएगा, P greater than Q तो पहले वाले में से था, और ये R हो जाएगा। अब पूछा है सबसे लंबा कौन है, ठीक है, तो दो ही व्यक्ति बैठे बचे, S और T, वो तो सबसे बड़े हो नहीं सकते क्योंकि क्वेश्चन ने पहले बता कर दिया T सबसे लंबा नहीं है, S भी सबसे लंबा नहीं है, तो सबसे लंबा यहाँ के हिसाब से कौन हो गया, R हो गया। T तो टॉलेस्ट हो नहीं सकता, S भी टॉलेस्ट नहीं हो सकता, P Q R से छोटे, तो सबसे बड़ा कौन हो गया, R हो गया, ठीक है। तो यहाँ से सबसे लंबा कौन आ गया, R आ गया। और आंसर कैसे निकला, फर्स्ट प्लस सेकंड दोनों की रिक्वायरमेंट है। जैसे कि पिछले वाले क्वेश्चन में दोनों ऑप्शन की रिक्वायरमेंट थी, इस ऑप्शन में भी दोनों ही ऑप्शन की रिक्वायरमेंट थी, तो सेम ऑप्शन वही वाला आपका कथन फर्स्ट और सेकंड दोनों मिलाकर प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। अब आ जाओ नेक्स्ट के ऊपर। अब ये ब्लड रिलेशन के ऊपर आधारित हो गया। इस क्वेश्चन के अंदर एक ट्रिक है कि मतलब आप लोगों से वो आप लोगों को कंफ्यूज कर देता है एक पॉइंट के ऊपर, हिंदी और इंग्लिश वालों के अंदर अगर अपन लोग बात करें, ठीक है। तो आप लोग देखते हैं धीरे धीरे, आपको ना how V is related to R ये आप लोगों को बताना है। R is daughter of G, तो सबसे पहले पहले स्टेटमेंट से जाते हैं, ठीक है। R is daughter of G, G की डॉटर कौन है, आर है। ब्लड रिलेशन वाला लेक्चर देख लेना जिसको ब्लड ट्री नहीं बनाना आता। जी की डॉटर कौन है, आर है। G and S are children of K, ठीक है। जी और एस किसके चिल्ड्रन हैं, इसका मतलब जी और एस में भी ब्रदर या सिस्टर कोई तो रिलेशन होगा। जी और एस चिल्ड्रन ऑफ के, के के चिल्ड्रन है ये, तो देखो के लगा दिया, ठीक है। V is husband of K, V K का हस्बैंड है, यानी ये मेल हो गया, ये फीमेल हो गई, ये एक कपल हो गया, और इन कपल्स के दोनों क्या हैं, बच्चे हैं, जी और एस, इनका अपने को जेंडर नहीं पता। अब आप लोगों से पूछा क्या गया है, आप लोगों से पूछा गया है वी का आर से क्या संबंध है। अब देखो वी का भी जेंडर पता है, आर का भी जेंडर पता है हमें, ठीक है, तो वी का पता होना चाहिए क्योंकि वी का संबंध निकाल रहे हैं। अब देखो ये जो जी है ना, ये इसकी आर की मम्मी है या पापा है ये नहीं पता आपको, तो ये वी है ना, या तो ये दादा हो जाएगा या ये नाना हो जाएगा, लेकिन फिक्स नहीं है। अब इंग्लिश वाले क्या बोलते हैं, ये तो ग्रैंडफादर है, ठीक है, लेकिन ग्रैंडफादर में भी डिफरेंस होता है, एक पेरेंट्स की साइड, एक मदर की साइड से होता है, एक फादर की साइड से होता है, ठीक है, तो उसके भी अलग अलग नाम होते हैं इंग्लिश के अंदर भी, ठीक है। तो ये ग्रैंडफादर नहीं बोलना है इसको, ये दादा भी हो सकता है और नाना भी हो सकता है, इसलिए स्टेटमेंट फर्स्ट अकेला उत्तर देने के लिए क्या नहीं है, सफिशिएंट नहीं है। तो इसको मैंने क्या कर दिया, क्रॉस कर दिया। अब आ जाओ सेकंड के अंदर, एम जी से विवाहित है, एम और जी एक कपल हो गया। अब हमें नहीं पता कौन सा मदर है कौन सा फादर है, इसको थोड़ा सा नीचे लिख लेते हैं। फर्स्ट वाला तो कैंसिल हो ही गया है। एम और जी से विवाहित है, तो एम और जी एक कपल है, एम आर की माँ है। अब एम आर की माँ हो गई, इसका मतलब ये फीमेल हो गई, तो जी क्या हो जाएगा, मेल हो जाएगा, ठीक है। वी जी का पिता है, ठीक है, वी है वो जी का क्या है, पिता है। अब आप लोगों से पूछा गया वी का आर से क्या संबंध है, तो वी का आर से क्या संबंध है, वी दादा हो गया आर का। अब आर चाहे बेटी हो या बेटा हो जी का, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, वी तो क्या होगा, दादा ही होगा। तो सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट सेकंड से इसका आंसर निकल गया। तो आपका देखो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर, इसके अंदर हो जाएगा केवल कथन सेकंड में दिए गए आंकड़े प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त हैं, जबकि कथन फर्स्ट में दिए गए आंकड़े प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है। अब यहाँ पे कन्फ्यूजन कुछ लोगों का होता, कुछ लोगों को ये भी लग जाता कि ये फर्स्ट वाला भी आंसर दे रहा है, तो इससे वो क्या करते हैं, आइदर और कराते कि फर्स्ट भी सफिशिएंट है और सेकंड भी सफिशिएंट है, तो वो वहाँ पे गलत हो जाता है। यहाँ पे दादा और नाना कुछ भी हो सकता है, तो ऐसी चीज़ छोटी छोटी चीज़ों पे कंफ्यूज कर देता है इस टॉपिक्स में, तो उसका ध्यान रखना है पूरी तरीके से। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, what is the code for is. Is का कोड निकालना है और नीचे कुछ दिया गया है। एक कूट भाषा में इज के लिए क्या कूट है, यानी कि क्या मतलब कोड होगा इसका। तो देखो चेयर is black, इसके लिए कोड है MILSILPAT। There is a table, इसका देखो कोडिंग डिकोडिंग का मैंने एक सेपरेट लेक्चर बनाया हुआ है, इजीली समझ जाओगे, 1-2 मिनट में सारे क्वेश्चन हो जाते हैं, लेकिन वो इसमें आ जाता है तो इसमें अलग तरीके से समझाना पड़ता है, मतलब तरीका वही होता है लेकिन हम लोग पूरा कॉन्सेप्ट डिस्कस नहीं कर सकते, वो आप लोग पीछे जाके देखना। अब देखो आपको इज का पूछा है तो इज दोनों में कॉमन है, ठीक है, तो ये देखो दोनों में कॉमन कौन सा कोड है, MIL MIL, ये दोनों में कॉमन कोड है, इसके अलावा कोई कॉमन कोड नहीं है। तो इज का कोड क्या हो गया, MIL हो गया। ये निकालने के लिए दोनों स्टेटमेंट की जरूरत पड़ेगी मेरे को, एक स्टेटमेंट से नहीं निकल पाएगा क्योंकि चेरी is black, इसके लिए MIL, SIL, PAT कोई भी कोड हो सकता है दोनों में से, लेकिन दोनों का जब इन्फॉर्मेशन यूज़ में लोगे तो आपको कन्फर्म हो जाएगा। तो both first and second required, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे फिर से मैंने कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन ले लिया है, ठीक है, तो यहाँ तक सभी लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब आ जाइए, एक निश्चित कूट भाषा में सक्सेस को क्या लिखेंगे। सक्सेस is necessary evil को लिखा गया है 8145 और एविल is amongst us को लिखा 3874। तो अब आपको सक्सेस का कोड देखना है। अब देखो इन दोनों में कॉमन क्या क्या है, एविल और is common है, इन दोनों में एविल और is common है, ठीक है। तो एविल और इज का कोड तो इन दोनों में जो कॉमन है वो हो जाएगा। तो इसमें देखो एक तो 8 4 यहाँ पे है और 8 और 4 यहाँ पे। अब सक्सेस के लिए दो कोड बच गए 3 7। अब 3 और 7 में से कोई भी हो सकता है, तो इसका आंसर ये नहीं दे पाएगा, ठीक है। 3 और 7 में से कोई भी हो सकता है। देखो एविल और इज दोनों में कॉमन है, तो एविल और इज के लिए तो दो जो दोनों में कोड है वो हट जाएंगे। 8 4 तो एविल और इज में से कोड है, 8 4 भी एविल और इज में से कोड है। तो सक्सेस का कोड बचे हुए 3 और 4 में से कोई भी हो सकता है, तो वो अपना फिक्स नहीं है। 3 और 7 में से कोई भी हो सकता है, तो वो अपना फिक्स नहीं है कौन सा होगा, तो इससे आंसर नहीं निकल के आया। दूसरे में जो मार्केटिंग is magic मंत्र है, ठीक है। अब देखो मंत्र इज और मार्केटिंग तीनों इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है, ठीक है। तो 3 कोड इसमें सेम हो जाएंगे। कौन कौन से हो गए, देखो 6 हो गया, 4 हो गया, ठीक है, 2 हो गया। कोड बचा सिर्फ 1 9, ठीक है। और ऊपर वाले में वो तो ऊपर वाला सक्सेस बचा नीचे, और इसके लिए कोड क्या बच गया, 5 बच गया। तो ये कोड क्या हो जाएगा सक्सेस का, 5 हो जाएगा। तो इसमें आ जाएगा ओनली स्टेटमेंट सेकंड रिक्वायर्ड, ठीक है, and first is not sufficient to give the answer, ठीक है। पहला सफिशिएंट नहीं है आंसर देने के लिए, हमें सेकंड सिर्फ और सिर्फ सेकंड चाहिए, उसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। तो आप उस हिसाब से आप लोग ऑप्शन देख लीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को थोड़ा बहुत समझ में आया होगा ये, और जिन लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है वो कृपया करके पुराने टॉपिक देख लें, क्योंकि data sufficiency पूरा का पूरा पुराने टॉपिक के ऊपर डिपेंडेंट है, उसमें नए का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। बस एक छोटी छोटी चीज़ें होती है वो मैंने बताने के लिए ये लेक्चर आप लोगों को बता दिया, क्योंकि IBPS PO का यहाँ पे एग्जाम आ रहा है। दोस्तों इसके अलावा एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए, हमारी एक Online Coaching का प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे हम सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल के अंदर मेंस लेवल तक का करवाते हैं। तो उसकी अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो ये नीचे दी गई वेबसाइट bankerspoint.org या ऊपर दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके या कॉल करके आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे आपको पूरा सिलेबस पढ़ा दिया जाएगा एक मामूली सी फीस में, एक महीने की PG की फ़ीस से भी आधी फीस के अंदर वो काम हो जाएगा आपका, ठीक है। पूरा सिलेबस आपको पढ़ा दिया जाएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को Subscribe जरूर से कर लीजिएगा। इसके अलावा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आगे आपको किस टाइप की और वीडियो चाहिए। Thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया। मुलाकात होगी अगले वीडियो।